Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम क्लास सिक्स के साइंस के चैप्टर 18 के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपको उनका नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो चलिए हम इसका पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, अपने स्कूल से निकलने वाले कूड़े कचरे में मौजूद अपशिष्ट पदार्थों की सूची बनाइए, इनकी मात्रा कम करने के लिए और इनका दोबारा प्रयोग करने के लिए क्या-क्या उपाय करेंगे बताएं। तो इनको जो है आपको खुद से करना है। तो दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, रोज़मर्रा के जीवन में प्लास्टिक इस्तेमाल करने के लाभ और हानियाँ लिखिए। तो इसमें कह रहा है कि आप रोज़ जो प्लास्टिक यूज़ करते हैं तो उसके क्या-क्या लाभ हैं और उसके क्या-क्या हानियाँ, मतलब क्या-क्या नुकसान है, वो आपको लिखना है। तो देखिए सेकंड नंबर का आंसर होगा, रोज़मर्रा के जीवन में प्लास्टिक इस्तेमाल करने के लाभ और हानि निम्नलिखित है। निम्नलिखित का मतलब होता है कि नीचे दिया गया है। पहले हम लाभ देख लेते हैं प्लास्टिक के। प्लास्टिक बहुत हल्का और सस्ता होता है। दूसरा लाभ है, इसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में आसानी होती है। थर्ड है, वर्षा के दिनों में प्लास्टिक से कोई भी वस्तु ढक देने से उसमें पानी प्रवेश नहीं करता है। ज़्यादातर लोग प्लास्टिक से ही बने कुर्सी टेबल का उपयोग करते हैं क्योंकि इसका वजन लोहे या लकड़ी की अपेक्षा कम होता है। तो ये सब क्या है, ये सब प्लास्टिक के लाभ हैं। नेक्स्ट है, प्लास्टिक के सामान अलग-अलग डिज़ाइन डिज़ाइनों में उपलब्ध रहता है। तो अब हम इसकी हानियाँ देख लेते हैं। तो इसका हानियाँ हो जाएगा, भरा सामान रखने से प्लास्टिक टूट जाता है, फटने पर बेकार हो जाता है, यह सड़ता नहीं है। प्लास्टिक जो है वो नहीं सड़ता है। अगर प्लास्टिक जो है वो नहीं सड़ता है तो उससे क्या होता है, भूमि प्रदूषण होता है, मिट्टी खराब होती है। फोर में इसे जलाने पर वायु प्रदूषण होता है। जब आप प्लास्टिक को जलाएंगे तो उससे क्या होगा, वायु प्रदूषित होगा। नेक्स्ट है, घर के कचरे प्लास्टिक की थैलियों में भरकर फेंक देने से जानवर कभी-कभी कचरे के साथ थैलियों को भी निगल जाते हैं, जिस कारण उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो ये सब क्या है, प्लास्टिक के नुकसान है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कचरे के प्रबंधन के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं, यानी कचरे का हम प्रबंधन किस तरीके से कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा, कचरे के प्रबंधन के लिए हम चार आर मतलब कि फोर आर का उपयोग कर सकते हैं। अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से पढ़े होंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। बस मैं इसका क्वेश्चन आंसर ही आप लोगों को बता रही हूँ, इस चैप्टर को नहीं पढ़ाई हूँ। तो देखिए, पहला आर वन है रिफ्यूज़, मतलब कि मना कीजिए। Are to में है रेड्यूस, मतलब कि उपयोग कम। आर थ्री में हो जाएगा रीयूज़, मतलब पुनः उपयोग। आर फोर में हो जाएगा रिसाइकल, मतलब कि पुनः चक्रण।
तो देखिए आर वन में क्या था, आर वन में था रिफ्यूज़। रिफ्यूज़ मीन्स मना कीजिए। तो प्लास्टिक के बनी थैलियों एवं सामानों का उपयोग के लिए मना करना चाहिए, यानी जो लोग प्लास्टिक के थैलियों और सामानों को यूज़ करते हैं उसके हमें क्या करना चाहिए, मना करना चाहिए। दूसरा है are to. Are to में क्या था, रिड्यूस था are to में, मतलब कि उपयोग कम करें, यानी प्लास्टिक के चीज़ों का उपयोग कम करना। इसे हम कैसे ले सकते हैं, प्लास्टिक के चीज़ों का उपयोग बहुत ज़्यादा ज़रूरी पड़ने पर ही करना चाहिए, नहीं, नहीं तो हमें प्लास्टिक के चीज़ों का उपयोग नहीं करना चाहिए। अगर ज़्यादा उपयोग यानी कि ज़्यादा ज़रूरी रहेगा तभी आप प्लास्टिक की चीज़ों का उपयोग कीजिए। आर थ्री, जो सामान दोबारा उपयोग में लाया जा सके उसे फेंकने के बजाय फिर से उपयोग करने की कोशिश करें। तो आर थ्री में आ जाएगा आपको ये। आर थ्री में, में क्या आता है, रीयूज़ आता है, मतलब कि पुनः उपयोग, दोबारा से उपयोग करना। आर फोर में है, आर फोर में क्या आएगा, आर फोर में आपको आ जाएगा रिसाइकल, मतलब कि पुनःचक्रण। हमें ऐसी वस्तु का उपयोग करना चाहिए जिसका पुनःचक्रण किया जा सके, मतलब कि हमें ऐसी वस्तु का, प्लास्टिक के ऐसे सामानों का यूज करना चाहिए जिसका कि पुनर्चक्रण किया जा सके। पुनर्चक्रण क्या होता है, जैसे कि जो सामान बेकार हो जाता है, जैसे अगर हम पेपर ले लें या प्लास्टिक ले लें या फिर लोहा या फिर कोई धातु, तो उसको जो है क्या किया जाता है, कुछ प्रक्रियाओं द्वारा नए रूप में बदल दिया जाता है, यानी उसको न्यू बना दिया जाता है कुछ प्रक्रियाओं द्वारा, तो उसे ही हम कहते हैं पुनर्चक्रण। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, पुनर्चक्रण का अर्थ स्पष्ट कीजिए। इसका आंसर हो जाएगा, जब बेकार वस्तुओं को वापस उपयोगी बनाने के लिए कुछ प्रक्रियाओं द्वारा नए रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है तो उसे पुनर्चक्रण कहते हैं। जैसे प्लास्टिक, कागज, लोहा, एल्यूमीनियम या किसी भी धातु आदि का उपयोग बड़े बड़े कारखानों में किया जाता है, अर्थात इसका पुनर्चक्रण किया जाता है। तो I hope कि आप लोगों को पुनर्चक्रण समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, पॉलीथीन का बहुत ज़्यादा उपयोग करने से हमें किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है? यानी अगर हम पॉलीथीन का ज़्यादा उपयोग करेंगे तो हमें किस किस प्रकार की परेशानी आ जाएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा, पॉलीथीन का बहुत ज़्यादा उपयोग करने से हमें निम्न प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। निम्न मतलब कि नीचे जो दिया गया है, तो इसे चलिए हम देखते हैं। देखिए, पहला है, ज़्यादातर लोग पॉलीथीन को उपयोग करके घर के बाहर फेंक देते हैं और जहाँ भी उसे फेंका जाता है वहाँ की भूमि बेकार हो जाती है। मतलब प्लास्टिक को आप यूज़ करके जहाँ पर फेंकेंगे वहाँ की भूमि जो है बेकार हो जाती है, यानी वहाँ की उपजाऊपन कम हो जाता है, वहाँ आप खेती नहीं कर सकते हैं। कभी-कभी तो पॉलीथीन को जानवर निगल लेते हैं जिससे उसकी मृत्यु हो जाती है। दूसरा है, कभी-कभी ये पॉलीथीन बहकर नालियों तक पहुँच जाती है और नाले को जाम कर देती है और गंदा पानी सड़कों पर बहने लगता है और इसी पानी से विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ फैलती है। तो ये सब क्या है, ये सब पॉलीथीन के ज़्यादा उपयोग करने के नुकसान हैं, यानी ये सब समस्याओं का सामना हमें करना पड़ सकता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आप पॉलीथीन के अत्यधिक उपयोग को कम करने में कैसे मदद कर सकते हैं? तो ये आपसे पूछ रहा है, इसका आंसर हो जाएगा, हम पॉलीथीन के अत्यधिक उपयोग को कम करने में निम्नलिखित प्रकार से मदद कर सकते हैं। पहला हो गया, बाजार जाते समय घर से जूट या कपड़े की थैली लेकर जाना चाहिए। तो इस प्रकार से भी हम क्या कर सकते हैं, पॉलीथीन के अत्यधिक उपयोग को कम करने में मदद कर सकते हैं। दूसरा हम क्या कर सकते हैं, प्लास्टिक के प्लेट, गिलास आदि का उपयोग नहीं करेंगे। नेक्स्ट है, उपयोग के बाद प्लास्टिक के चीज़ों को इधर उधर नहीं फेंकेंगे। खाद्य पदार्थ को रखने के लिए प्लास्टिक की थैलियों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। फाइव में है, हम पॉलीथीन को कभी भी जलाएंगे नहीं, क्योंकि जलने से इससे हानिकारक गैस निकलती है जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। तो ये सब करके हम क्या कर सकते हैं, पॉलीथीन के अत्यधिक उपयोग को कम करने में ये सब करना हमें ज़रूरी है। तो I hope कि आपको इस चैप्टर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। तो इसमें एक क्वेश्चन और दिया गया है, चलिए हम उसे भी देख लेते हैं। तो देखिए सेवन नंबर में निम्न कथनों में सत्य के सामने यानी कि सही तथा असत्य, असत्य कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाएं, गलत वाक्य को सही करके लिखिए। पहला है, कचरे के कारण वायु, जल एवं भूमि दूषित होता, हो जाते हैं। तो ये सही है, क्योंकि कचरे के कारण ही क्या होता है, वायु, जल एवं भूमि दूषित हो जाता है। दूसरा है, पदार्थ जिसका विघटन आसानी से हो जाता है जैव विघटनीय पदार्थ कहलाता है। तो ये भी बिल्कुल सही होगा। मतलब कि जैव विघटनीय पदार्थ किसे कहते हैं, जैसे कि अगर आप ले लें सब्जी के छिलके या फिर पत्तियां या फिर टहनियाँ, तो ये सब क्या बहुत जल्दी सड़ गल जाता है, तो उसे ही हम कहते हैं जैव विघटनीय पदार्थ है। तीसरा है, पदार्थ जिसका विघटन आसानी से नहीं हो सकता है जैव अविघटनीय पदार्थ कहलाता है। तो ये भी बिल्कुल सही है, तो ये भी राइट है। फोर में है, पुराने अखबार, शीशियों, प्लास्टिक और धातु से बनी चीज़ों को कुछ प्रक्रियाओं द्वारा नए उपयोगी रूप में परिवर्तित करना पुनर्चक्रण कहलाता है। तो ये भी सही है। कोई भी सामान अगर ओल्ड सामान यानी पुराना सामान जैसे शीशी, अखबार या प्लास्टिक आप ले लें, तो उसको क्या होता है, नई प्रक्रियाओं द्वारा कारखानों में उसको न्यू सामान में बदल दिया जाता है। जैसे प्लास्टिक टूट फूट गया तो उसे प्रक्रिया द्वारा क्या होता है, न्यू प्लास्टिक का कोई खिलौना या फिर कुर्सी टेबल कुछ बना दिया जाता है, उसे ही हम कहते हैं पुनर्चक्रण।